हेलो दोस्तों, आप सब कैसे हो? मैं श्रावणी गुजरात से फिर से और एक नई रेसिपी के संग आप सभी का स्वागत है। आज हम सूजी से बनने वाला एक बहुत ही आसान रेसिपी आप सबके लिए लाए हूँ। सिर्फ दस रुपये में आप ये बहुत ही बेहतरीन रेसिपी को बना सकते हो घर में, और आप इसको एक बार बना के महीनों तक स्टोर भी कर पाओगे। बच्चों के टिफिन में भी इसको बना के दे सकते हो, बच्चे बहुत ही खुश हो जाएंगे। तो दोस्तों मेरा ये रेसिपी को ज़रूर देखना और अच्छा लगे तो एक लाइक करना और बहुत बहुत ज़्यादा शेयर भी कर देना। तो चले शुरू करें। तो आज के ये रेसिपी बनाने के लिए देखो मैंने गैस के ऊपर एक तवा चढ़ा दिया है, इस पर मैं वन कप जितना सूजी डाल देंगे। दोस्तों यहाँ पे आप चाहो तो मोटा वाला या पतला वाला कोई सा भी सूजी ले सकते हो। यहाँ पे मैं 200 ग्राम जितना सूजी लिए हूँ। तो सूजी को पहले एक दो मिनट के लिए मीडियम टू लो फ्लेम में थोड़ा रोस्ट कर लेंगे जब तक इसका कच्चापन चला जाए। इसको ज़्यादा लाल करके फ्राई करना नहीं है दोस्तों, खाली इसका कच्चापन जाने तक इसको रोस्ट कर लेंगे। अगर ज़्यादा लाल करके फ्राई कर लेंगे ना तो हमारा आज का ये रेसिपी अच्छा नहीं बनेगा। खाली हमें इतना फ्राई करना है, मतलब इतना रोस्ट करना है क्योंकि सूजी के अंदर जितना भी मॉइस्चर है वो चला जाए और उसका कच्चापन चला जाए। तो देखो यहाँ पे हमारा सूजी अच्छे से रोस्ट करना हो गया है। अभी इसी के अंदर मैं टू टेबल स्पून जितना कोकोनट का पूरा डाल देंगे और वन टेबल स्पून जितना चीनी डाल देंगे, एक चुटकी नमक भी डाल देंगे। सबको अच्छे से दोबारा मिक्स करके एकदम लो फ्लेम में थोड़ा और इसको रोस्ट कर लेंगे या फिर फ्राई कर लेंगे। यहाँ पे दोस्तों देखो मैं तेल या घी या बटर किसी का भी यूज़ नहीं कर रहे, खाली इसको अच्छे से रोस्ट कर लेना है। तो जब ये रोस्ट हो जाए तब यहाँ पे मैं एक कप जितना लिक्विड दूध डाल देंगे और उसी में वन फोर्थ कप जितना पानी भी डाल देंगे। दोबारा अच्छे से सबको मिक्स कर देंगे और लो फ्लेम में इसको और अच्छे से एक दो मिनट के लिए पका लेंगे। एक दो मिनट में आप देख सकते हो दोस्तों सूजी जो है ना बहुत ही जल्दी मॉइस्चर को सोख करके एकदम ड्राई हो जाएगा। तो ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, बस दो मिनट ही टाइम लगेगा। दोस्तों मैं अभी आपको दो मिनट बाद दिखा रही हूँ। देखो सूजी बहुत ही अच्छे से ड्राई हो गया है और सारा मॉइस्चर को सोख कर लिया है। तो इसको और एक मिनट के लिए थोड़ा अच्छे से चला के पका लेंगे ताकि ये और थोड़ा ड्राई हो जाए। तो यहाँ पे देखो दोस्तों एक मिनट के बाद सूजी जो है ना पूरा ड्राई होकर पैन को छोड़ना भी स्टार्ट कर दिया है। तो अभी क्या करेंगे, इसको और नहीं पकाना है, इसको प्लेट में निकाल के ले लेंगे। और प्लेट में निकाल के लेने के बाद इसको क्या करेंगे, थोड़ा ठंडा कर लेंगे क्योंकि यह अभी बहुत ही गर्म है, इसका टेम्परेचर थोड़ा मीडियम कर लेंगे। तो इसको अच्छे से फैला देंगे और इसका टेम्परेचर जो है ना थोड़ा मीडियम कर लेंगे। उसके बाद हाथ से ये सूजी को अच्छे से मसल लेंगे और इसका जितना भी मोटा मोटा दाना है ना सबको एकदम मिक्स करके मसल के थोड़ा स्मूथ सा बना लेंगे। जैसा हमारा डो बनता है ना रोटी पराठा चापट्टी के लिए, वैसा ही इसको अच्छे से मिक्स करके थोड़ा सॉफ्ट कर लेंगे। फिर इसमें डाल देंगे 100 ग्राम जितना चीनी का बूरा या फिर चीनी का पाउडर, ये आप नॉर्मल चीनी को घर में आसानी से मिक्सर जार में डाल के बूरा बना सकते हो। तो इसको भी मैं 100 ग्राम जितना डाल दिए हैं और अच्छे से दोबारा सूजी के संग मिक्स कर देंगे। इस टाइम दोस्तों ये सूजी जो है ना थोड़ा चिपचिपा हो जाएगा क्योंकि इसमें थोड़ा चीनी जो हमने डाला है, लेकिन इसको अच्छे से मसलोगे ना तो ये दोबारा ड्राई हो जाएगा और अच्छे से डोब के फॉर्म में आ जाएगा। अगर दोस्तों आपको इस टाइम ज़्यादा चिपचिपा लगे तो आप यहाँ पे एक टेबल चम्मच जितना मैदा डाल के इसको डो बना लेना, तो ये बहुत ही आसानी से डो बन जाएगा स्मूथ सा। तो देखो मैंने इसको अभी किचन स्लैब में ले लिए है और अच्छे से इसमें थोड़ा मैदा डस्टिंग करके इसको अच्छे से दोबारा मसल लेंगे। तो ये देखो हमारा बहुत ही स्मूथ सा फाइन सा एकदम डो बन के रेडी हो गया है। एकदम स्मूथ सा डो इसी टाइप का बना लेना है, तभी हमारा आज का रेसिपी बहुत ही अच्छा बनेगा। तो ये देखो एकदम सख्त सा डो हमने बनाया है, इसको ज़्यादा नरम भी नहीं करना है। तो अभी ये डो को हाथ में लेके दो पीसेस कर लेंगे, थोड़ा बड़ा बड़ा लोई बना लेंगे, दो भाग में लोई बना लेंगे और एक को रख देंगे और एक को दोबारा अच्छे से गोल करके किचन स्लैब के ऊपर ही इसको बेल लेंगे। जैसा नॉर्मल रोटी चपाती बेलते हैं ना वैसा ही बेलेंगे। थोड़ा पहले मैदा का डस्टिंग कर देंगे, फिर इसको अच्छे से मैदा का डस्टिंग के ऊपर लगा के इस टाइप का बेलेंगे। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो ये साइड से फट रहा है, इससे टेंशन की कोई बात नहीं है और ना ही घबराने की ज़रूरत है, क्योंकि ये सूजी से बना है ना तो साइड में तो फटेगा ही, लेकिन कोई बात नहीं। तो देखो मैंने इसको अच्छे से बेल लिया है। इसका थिकनेस जो है ना एकदम इसी टाइप का रखना है, ना ज़्यादा मोटा और ना ही ज़्यादा पतला। तो अभी यहाँ पे देखो मैं एक छोटा सा कटोरी लिए है, आपके पास ऐसा कटोरी ना रहे तो आप बोतल का ढक्कन या फिर कुकीज़ कटर भी ले सकते हो। उससे आप इस टाइप का इसके ऊपर बिठा के छोटा छोटा करके ये नाश्ते को बहुत ही जल्दी बना सकते हो। एक ही बार में आप देख सकते हो दोस्तों बहुत ही सारा हमारा ये नाश्ते का रेसिपी बन के रेडी हो जाएगा। इसको बनाने में ज़्यादा टाइम भी नहीं लगेगा। आप घर पे एक बार ज़रूर बनाना और बना के खा के कैसा लगा है मुझे कमेंट में बताना। तो देखो एक ही बार में मेरा कितना सारा बन के रेडी हो गया है और ये दिखने में भी बहुत ही प्यारा लग रहा है। और आप देख सकते हो दोस्तों इसका साइड का जो एजेस है ना इसको फेंकना नहीं है, दोबारा इसको लोई बना के आप इस टाइप का ये रेसिपी को बना के रेडी कर सकते हो। तो इसको मैं अभी इकट्ठा कर लेंगे और दोबारा लोई बना के इसका दोबारा ये नाश्ते का रेसिपी बना लेंगे। तो देखो दोस्तों मेरा खाली एक कप सूजी में कितना सारा ये नाश्ते का रेसिपी बन के रेडी हो गया है। तो अभी इसको क्या करेंगे, तल लेंगे। तो तलने के लिए मैंने पहले से तेल को गर्म होने के लिए छोड़ दिया है। तेल जब अच्छे से गर्म हो जाए ना तभी इसको एक एक करके तेल के अंदर डाल देंगे। और दोस्तों ध्यान रखना है इस टाइम गैस का फ्लेम एकदम हाई पे रख के और तेल को अच्छे से गर्म करने के बाद ही ये रेसिपी को तेल के ऊपर डालना है।
और जब जैसे ही डालोगे ना तो ये बहुत ही अच्छे से फूलना स्टार्ट हो जाएगा। आप देख सकते हो ना दोस्तों कितना प्यारा ये धीरे धीरे फूलना भी शुरू हो गया है। तो इसी टाइप का इसको दोनों साइड उलट पलट के फ्राई कर लेंगे। इसको फ्राई करने के लिए ज़्यादा टाइम भी नहीं लगेगा, बस तीन चार मिनट में आप एक एक बैच को फ्राई कर सकते हो। तो जब दो साइड उलट पलट के फ्राई हो जाएगा तब इसको धीरे धीरे उठा के तेल से प्लेट में निकाल लेंगे और बाकी सारे रेसिपीज़ को भी इसी टाइप का फ्राई कर लेंगे। तो देख सकते हो दोस्तों, सिर्फ एक कप सूजी से आप इतना सारा नाश्ता बहुत ही जल्दी घर पे बना सकते हो। और आप इसको एक बार बना के बच्चों के टिफ़िन में भी दे सकते हो या फिर घर पे कोई मेहमान आएगा ना तो आप उसको खिलाओगे ना तो आपका तारीफ़ ही तारीफ़ मिलेगा। और दोस्तों आप ट्रैवल में जाओगे ना तो भी ये नाश्ते को बना के लेके जा सकते हो। तो दोस्तों ये बहुत ही क्रिस्पी और क्रंची होता है और खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होता है। दोस्तों रेसिपी को आप भी घर पे एक बार ज़रूर बनाना और अच्छा लगे तो फिर से और एक लाइक ज़रूर करना। और अगर चैनल में न्यू फ्रेंड्स हो तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। ऐसे ही मिलते रहेंगे नए नए रेसिपी के संग। और दोस्तों रेसिपीज़ को पूरा देखने के लिए आप सभी को दिल से धन्यवाद। Tata, bye bye and take care.